नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद में पाकिस्तान की विदेश राज्य मंत्री हिना रब्बानी ने एक बार फिर से भारत पर झूठे आरोप मढ़ने की कोशिश की थी। उनके आरोपों पर भारत ने मुंहतोड़ जवाब दिया है। हिना रब्बानी के आरोपों का जवाब देते हुए जिनेवा में भारतीय राजनयिक सीमा पुजानी ने पाकिस्तान को आतंकवाद फैलाने वाला देश बताया। भारत ने कहा कि पाकिस्तान भारत के खिलाफ प्रोपगेंडा फैला रहा है। पुजानी ने कहा कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेशों के पूरे क्षेत्र भारत का हिस्सा थे, हैं और हमेशा रहेंगे। सीमा पुजानी ने कहा, पाकिस्तान के प्रतिनिधि ने एक बार फिर भारत के खिलाफ अपने दुर्भावनापूर्ण प्रचार के लिए इस प्रतिष्ठित मंच का दुरुपयोग किया है। मानव अधिकारों पर पाकिस्तान की बातें मजाक है। पाकिस्तान में आवाज उठाने वाले गायब हो जाते हैं। उन्होंने कहा, पाकिस्तान के अपने जांच आयोग को पिछले एक दशक में गुमशुदगी की 8,473 शिकायतें मिली हैं। पुजानी ने कहा, भारत के साथ पाकिस्तान का जुनून देखिए। एक तरफ उसकी जनसंख्या अपने जीवन, आजीविका और स्वतंत्रता के लिए संघर्ष कर रही है, लेकिन दूसरी ओर ये देश भारत के खिलाफ प्रोपगेंडा फैला रहा है। ये पाकिस्तान की गलत प्राथमिकताओं का संकेत है। मैं इसके नेतृत्व और अधिकारियों को सलाह दूंगी कि वे अपनी ऊर्जा का सही इस्तेमाल करें और काम करने पर केंद्रित करें। पड़ोसी मुल्क में अल्पसंख्यकों पर हो रहे अत्याचार को उजागर करते हुए सीमा पुजानी ने कहा, पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों के लिए धार्मिक आजादी नहीं है। वे अपने धर्म का पालन नहीं कर सकते हैं। अहमदिया समुदाय को केवल अपनी आस्था का पालन करने के लिए प्रताड़ित किया जा रहा है। सीमा पुजानी ने कहा, हम तुर्की द्वारा भारत के आंतरिक मामले पर की गई टिप्पणियों पर खेद जताते हैं। साथ ही तुर्की को सलाह देते हैं कि वो हमारे आंतरिक मामलों पर अवांछित टिप्पणी करने से परहेज करें। उन्होंने कहा, जहां तक ओआईसी के बयान का संबंध है, हम केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के अनुचित संदर्भों को खारिज करते हैं। तथ्य यह है कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख के पूरे क्षेत्र भारत का हिस्सा थे, हैं और हमेशा रहेंगे। पुजानी ने कहा, पाकिस्तान भारतीय क्षेत्र पर अवैध कब्जा कर रहा है। ओआईसी ने अपने सदस्य पाकिस्तान को राज्य प्रायोजित आतंकवाद को छोड़ने और भारतीय क्षेत्र पर अपना कब्जा हटाने के लिए कहने के बजाय उसे अपने मंच का दुरुपयोग करने दिया है। पाकिस्तान ओआईसी मंच का इस्तेमाल भारत के खिलाफ दुर्भावनापूर्ण प्रचार करने के लिए कर रहा है। पाकिस्तान घोषित आतंकवाद को बेनकाब करते हुए भारतीय राजनयिक ने कहा, पाकिस्तान ने हमेशा ही आतंकियों को संरक्षण दिया है। आतंकी हाफिज सईद और आतंकी मसूद अजहर का वर्षों से पालन पोषण किया जा रहा है। आतंकी ओसामा बिन लादेन तो पाकिस्तानी आर्मी की डिफेंस कॉलोनी के बगल में रहता था। ऐसे ही बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।